किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, लहसुन का अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए लहसुन की फसल में किसी भी प्रकार के रोग का अटैक नहीं होना चाहिए, लेकिन इस समय पर लहसुन की फसल में एक बहुत ही खतरनाक रोग फैल रहा है, जिसके कारण लहसुन की ग्रोथ रुकी हुई नजर आ रही है और लहसुन की फसल में पीलापन नजर आ रहा है। किसान भाइयों, उस रोग को समय रहते कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर उसे समय रहते कंट्रोल नहीं किया जाता है तो उस रोग के कारण लहसुन की पैदावार में 50 से 60 प्रतिशत तक की कमी हो सकती है। तो क्या आपकी लहसुन में भी वह रोग फैल रहा है? उस रोग की क्या पहचान है और उस रोग को कंट्रोल करने के लिए हमें कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग करना चाहिए? तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो किसान भाइयों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि लहसुन की फसल में इस समय पर कौन सा रोग फैल रहा है और उस रोग के क्या-क्या लक्षण हैं। तो लहसुन में इस समय पर एक फफूंद जनित रोग फैल रहा है। अगर उस रोग के लक्षण के बारे में बात करें तो उस रोग में लहसुन की पत्तियां सफ़ेद रंग की हो रही हैं और आपको वीडियो में जो जिस प्रकार से पौधा दिखाई दे रहा है ठीक उसी प्रकार से पौधा लहसुन का हो रहा है। इस रोग में पहले तो पत्तियां सफ़ेद होती हैं, उसके बाद पत्तियों पर भूरे रंग के बड़े-बड़े धब्बे पड़ जाते हैं और फिर पौधा धीरे-धीरे सूखने लगता है और पौधे का तना जमीन के पास से सड़ जाता है। किसान भाइयों, अगर इस रोग की समय रहते रोकथाम नहीं की जाते हैं तो यह रोग पूरे खेत की फसल को बर्बाद कर सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं यह रोग किस कारण से फैल रहा है और इस रोग की रोकथाम किस प्रकार से करना चाहिए। तो यह रोग मुख्य रूप से फंगस के कारण फैल रहा है। जब तापमान में कमी होती है और सुबह के समय पर ओस गिरती है तब पत्तियों की सतह पर फंगस लग जाती है और उसी फंगस के कारण यह रोग फैल रहा है। इसके अलावा कुछ क्षेत्रों में थ्रिप्स के कारण भी इस प्रकार के रोग का अटैक देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस रोग की रोकथाम किस प्रकार से करना चाहिए। तो हमने हमारे खेत में इस रोग की रोकथाम के लिए एक स्प्रे किया है। तो मैं आपको बताता हूं कि मैंने स्प्रे में कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग किया है। तो मैंने फंगीसाइड के रूप में ड्यूपॉन्ट कंपनी की कर्जेट एम एट फंगीसाइड का प्रयोग किया है। कर्जेट फंगीसाइड में दो टेक्निकल होते हैं, पहला साइमोक्सानिल आठ प्रतिशत और दूसरा मैनकोजेब चौंसठ प्रतिशत। यह एक प्रकार की कॉन्टैक्ट फंगीसाइड भी है और सिस्टमेटिक फंगीसाइड भी है, जिसका लहसुन की फसल में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर इसके डोज के बारे में बात करें तो इसका डोज रखना है 350 ग्राम प्रति एकड़ और 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में 35 ग्राम कर्जेट फंगीसाइड डालना है। और इसके साथ हमने एक कीटनाशक का प्रयोग भी किया है ताकि लहसुन की फसल में थ्रिप्स या किसी अन्य प्रकार के रस चूसक कीट का अटैक ना हो।
कीटनाशक के रूप में हमने इमिडाक्लोप्रिड छिहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी का प्रयोग किया है, जिससे लहसुन की फसल में लगने वाले थ्रिप्स और सभी प्रकार के रस चूसक कीट कंट्रोल हो जाएंगे। अगर इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो हमने 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में 2 ग्राम वाला पाउच डाला है, मतलब कि एक एकड़ में 20 ग्राम इमिडाक्लोप्रिड छिहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा हमने इन दोनों के साथ चिपको का भी प्रयोग किया है, इसलिए अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हो तो आप अच्छी कंपनी के चिपको का प्रयोग जरूर करें। तो किसान भाइयों, हमने तो हमारी लहसुन की फसल में इस रोग की रोकथाम के लिए स्प्रे कर दिया है। अगर आपके लहसुन में भी इस रोग के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आप भी स्प्रे ज़रूर करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।